नमस्कार दोस्तों, spectrum modern history की सेवेंटी नाइन्थ वीडियो में आपका स्वागत है। यहाँ पे लीग के बारे में बात करेंगे। देखिए, लीग की स्टार्टिंग मैं आपको पिछले वीडियो में बता चुका हूँ, यानी पार्ट एट स्पेक्ट्रम अठहत्तर अगर आपने नहीं देखी है तो आप देखिए जाके। वहाँ पे मैंने बताया था कि कैसे नाइनटीन फोर्टीन का जो सेशन हुआ था इंडियन नेशनल कांग्रेस का, वहाँ पे तिलक साहब ने और बेसेंट मैम ने मिलके पूरे के पूरे इंडियन नेशनल कांग्रेस का जो मॉडरेट फैक्शन था उनके बीच में और तिलक के बीच में थोड़ा रेप्रोचमेंट करने की बात की, कुछ मांडवली करने की बात की, मांडवली हो नहीं पाई। नाइनटीन फिफ्टीन तक आते आते चलो थोड़ा बहुत तिलक को एक्सेप्ट करने लगे मॉडरेट्स, लेकिन कहीं ना कहीं एक ऑल इंडिया लेवल का जो प्रोग्राम था उसको तैयार करने के लिए इंडियन नेशनल कांग्रेस में जो मॉडरेट्स थे वो तैयार नहीं थे। तो एनी बेसेंट जी ने एक अल्टीमेटम दिया कि आप तैयार करोगे या नहीं करोगे, मेरे साथ प्रोग्राम लीड करोगे कि नहीं करोगे। इंडियन नेशनल कांग्रेस के लीडर्स ने कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया, तो भैया उन्होंने अपनी खुद की होम लीग सेटअप कर ली एनी बेसेंट ने। तो यहाँ पे एनी बेसेंट जी की लीग ने कहाँ काम किया, क्या काम किया और किन किन इलाकों में किया, तिलक की लीग ने कहाँ काम किया और क्या काम किया। देखिए क्या काम किया वो दोनों के सेम है, कहाँ काम किया यहाँ पे डिफरेंस आता है। तो बेसेंट एनी बेसेंट जी की जो लीग थी और तिलक साहब की जो लीग थी वो किन किन जगहों पे काम कर रही थी, किसका ऑर्गेनाइजेशन कैसा था, होम रूल प्रोग्राम में एक्चुअली क्या क्या हुआ, कौन कौन से लीडर्स और इन्वॉल्व थे, गवर्नमेंट का क्या एटीट्यूड निकल के आया, और ये जो Home Rule League का मूवमेंट था ये नाइनटीन नाइनटीन तक आते आते खत्म क्यों हो गया, इन सब चीजों के बारे में हम यहाँ पे बात करेंगे। तो भाई अब बेसेंट लीग और तिलक की लीग, इन दोनों की लीग की शुरुआत की हम लोग यहाँ पे बात करते हैं। देखिए तिलक साहब की लीग की अगर आप बात करोगे तो इन्होंने अपनी इंडियन Home Rule League को सेटअप किया अप्रैल उन्नीस सौ सोलह में। तिलक साहब की जो लीग थी वो अप्रैल उन्नीस सौ सोलह में सेटअप होगी। उसके बाद इनकी पहली मीटिंग कब हुई Home Rule League की? बेलगांव में हुई। पूना इनकी लीग का हेडक्वार्टर्स था, तिलक साहब की लीग का। ओके, तो पूना तिलक साहब की लीग का हेडक्वार्टर्स है। यहाँ पे आप देख सकते हैं एनी बेसेंट जी नजर आ रही है, बीच में खड़ी हुई हैं। एनी बेसेंट जी की बात करी जाए तो इनकी जो All India Home Rule League थी वो कब सेटअप हुई? वो सितंबर नाइनटीन सोलह में सेटअप हुई, मद्रास में, चेन्नई में। अब अगर बात की जाए तिलक साहब की लीग की, तो तिलक साहब की लीग का हेडक्वार्टर्स था पूना, पहली मीटिंग हुई थी बेलगांव में। बीसेंट साहब की जो लीग थी, मैम की जो लीग थी, उसकी सेटअप कहां हुआ था? वो मद्रास में सेटअप हुआ था। तिलक साहब की लीग कहां तक रिस्ट्रिक्टेड थी? तो महाराष्ट्र में तिलक साहब की लीग थी, लेकिन महाराष्ट्र के अंदर अगर आप बॉम्बे सिटी की बात करो तो बॉम्बे सिटी तिलक साहब के अंदर नहीं आती थी। बॉम्बे सिटी के अंदर जो Home Rule League का काम था वो बीसेंट मैम की लीग के अंदर में था। तो तिलक साहब की लीग के अंदर था महाराष्ट्र, जिसमें बॉम्बे सिटी नहीं थी, कर्नाटका का इलाका, सेंट्रल प्रोविंसेस का इलाका और बेरार का इलाका, ये तिलक साहब की लीग के अंदर था, जिसमें छह ब्रांचेस थी। इनकी डिमांड क्या थी कि स्वराज यानी सेल्फ रूल, लिंग्विस्टिक स्टेट्स यानी लैंग्वेज के बेसिस पे आप स्टेट्स बनाइए, और वर्नैकुलर लैंग्वेजेस में एजुकेशन दीजिए।
तो भैया वर्नाकुलर लैंग्वेजेस में हमको एजुकेशन चाहिए, आपकी अंग्रेजी ओरिएंटल लैंग्वेज हमको नहीं चाहिए, हमको अपनी खुद की वर्नाकुलर लैंग्वेज में पढ़ना है। लिंग्विस्टिक स्टेट्स यानी हमारी भाषाओं के आधार पर स्टेट बनवाइए। छह ब्रांचेस थी तिलक साहब की लीग की। वहीं पे बेसेंट मैम की लीग की अगर आप बात करो तो इनकी जो लीग का काम करने का जो जगह था वो रेस्ट ऑफ the India था, नहीं जहां जहां पे तिलक साहब की लीग काम कर रही थी उसके अलावा जो भी इलाका बचा वो एन्नी बेसेंट मैडम की लीग के अंदर में आ गया। और बॉम्बे सिटी भी एन्नी बेसेंट मैडम की लीग के अंदर थी, जो कि सितंबर नाइनटीन सिक्सटीन में सेटअप हुई। तो तिलक साहब की लीग अप्रैल उन्नीस सौ सोलह में नाइनटीन सिक्सटीन में, और बेसेंट मैम की लीग उन्नीस सौ सोलह सितंबर में। बेसेंट जी की जो लीग थी वो दो सौ ब्रांचेस थी। अभी बात यह है कि तिलक साहब की लीग में छह ब्रांचेस और बेसेंट मैडम की लीग में दो सौ ब्रांचेस, तो ऑब्वियस ही बात है जो दो सौ ब्रांचेस का मैनेजमेंट है वो थोड़ा गड़बड़ा जाएगा। तो आप कह सकते हो कि बेसेंट मैडम की जो लीग थी उसका जो ऑर्गेनाइजेशन था वो उतना अच्छा नहीं था जो तिलक साहब की लीग थी जिसका ऑर्गेनाइजेशन उतना अच्छा था। बेसेंट मैडम की जो लीग थी उसके ऑर्गेनाइजेशनल सेक्रेटरी थे, मतलब ऑर्गेनाइजिंग सेक्रेटरी थे जॉर्ज अरुंदाले जी। मतलब आप कह सकते हो जो मैनेजमेंट का काम था, मैनेजर थे वो कौन थे, जॉर्ज अरुंदाले थी। अरुंदाले जी के अलावा बेसेंट मैडम की लीग में बी डब्ल्यू वादिया और सी पी रामस्वामी अय्यर भी काम कर रहे थे। तो जॉर्ज अरुंदाले थे मैनेजर यानी कि organising secretary, B W Wadia और सी पी रामस्वामी बेसेंट साहब की लीग में इन्वॉल्व थे। तिलक साहब की लीग कहां कहां पे एक्टिव थी ये भी मैंने बता दिया, बेसेंट मैडम की लीग कहां कहां पे एक्टिव थी ये भी मैंने बता दिया। इन लोगों ने अपने इलाके को क्यों सेग्रीगेट किया? भैया सीधी बात है, इलाके को सेग्रीगेट कर लो, फ्रिक्शन नहीं होगा। अगर इलाके ओवरलैप करेंगे तो काम में फ्रिक्शन आएगा। तो भाई कोऑपरेशन के साथ दोनों लीग चल सके, ये इनका एम था। इनको पता था कि हम आपस में फ्रिक्शन अफोर्ड नहीं कर सकते, जब सामने माइटी कॉलोनियल अंपायर खड़ा है तो तो बिल्कुल भी नहीं कर सकते। अभी Home Rule League के प्रोग्राम में क्या क्या था भैया? Home Rule League का प्रोग्राम ये था कि जो कॉमन मैन है, जो इंडिया का आम आदमी है, उसको सेल्फ गवर्नमेंट के बारे में बताओ, उसके अंदर कॉन्फिडेंस को जगाओ, उससे बोलो कि भैया इंडिया में सेल्फ गवर्नमेंट की जरूरत है, ये जो अंग्रेज है इनको निकाल के बाहर फेंकना बहुत ज्यादा जरूरी है। और यहां पे आप देखोगे कि अपील जो थी इस Home Rule League की वो बहुत ज्यादा बड़ी थी। अब तक आप देखो सूरत स्लिट के बाद जो भी नेशनलिस्टिक एक्टिविटी हो रही थी, अगर आप वायलेंट नेशनलिज्म को हटा दो तो कौन कर रहा था? इंडियन नेशनल कांग्रेस के मॉडरेट्स कर रहे थे, और एक्चुअली में उसमें कुछ हो नहीं रहा था क्योंकि जो मॉडरेट्स थे वो मास मोबिलाइजेशन नहीं करते थे, क्योंकि मास मोबिलाइजेशन के लिए अंग्रेजी सरकार ने मना कर रखा था। ये home rule league mass mobilisation की बात कर रही थी और यहां पे बहुत ज्यादा इलाका इनके अंदर में आ गया था। इनफैक्ट जो गुजरात के बिल्कुल पॉलिटिकली बैकवर्ड इलाके थे, सिंध का इलाका था जहां पे पॉलिटिकल अवेयरनेस उतनी नहीं थी लोगों के अंदर, वहां पे भी इस Home Rule League के आइडियाज पहुंच गए थे। Home Rule League में होता क्या था कि इस Home Rule League के जो भी मैसेंजर्स होते थे वो जगह जगह पे जाते थे, मीटिंग करवाते थे, लाइब्रेरीज बनवाते थे, रीडिंग रूम्स बनवाते थे, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस लेते थे, क्लास ऑर्गेनाइज करवाते थे जहां वो बच्चों को सेल्फ रूल, स्वराज के बारे में बताते थे, पॉलिटिक्स के बारे में लोगों को अवेयर करते थे। क्योंकि पॉलिटिक्स के बारे में सिर्फ बच्चों को ही नहीं बड़ों को भी पढ़ने की जरूरत थी। न्यूज़पेपर्स के थ्रू प्रोपोगंडा फैलाते थे कि कैसे इंडिया की जो आजादी है वो जरूरी है, कैसे इंडिया में सेल्फ रूल जरूरी है, कैसे ये ब्रिटेन वाले हमको लूट रहे हैं। तो इन सब चीजों के बारे में लोगों को बताना न्यूज़पेपर के थ्रू, पोस्टर्स के थ्रू, पैम्फलेट्स के थ्रू, पोस्ट कार्ड के थ्रू, जगह जगह पे ना ये नाटक नौटंकी होती थी नुक्कड़ों पे, ठीक है, रिलीजियस सॉन्ग्स गाए जाते थे। इन लोगों ने पैसा इकट्ठा किया सोशल वर्क के लिए और लोकल गवर्नमेंट एक्टिविटीज में भी ये लोग पार्टिसिपेट करते थे। और जब ये Home Rule League एक्टिव थी उस समय पे हो गया रशियन रेवोल्यूशन उन्नीस सौ सत्रह का, और रशियन रेवोल्यूशन उन्नीस सौ सत्रह ने भी Home Rule League को एक पुश दिया। क्योंकि आप देखिए रशिया ने फर्स्ट वर्ल्ड वॉर को बीच में ही छोड़ दिया था, उन्नीस सौ चौदह से लेकर उन्नीस सौ अठारह यानी नाइनटीन फोर्टीन से लेकर नाइनटीन एटीन तक फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुआ था। लेकिन रशिया ने फर्स्ट वर्ल्ड वॉर को बीच में ही छोड़ दिया क्योंकि रशिया में हो गया था रशियन रेवोल्यूशन। और ये रशियन रेवोल्यूशन कुछ ऐसा ही था कि भैया जो नीचे के लेवल के लोग थे, जो मिडिल क्लास थे, जो वर्किंग क्लास थी, उन्होंने आवाज उठाई अपने रूलिंग एलिट्स के अगेंस्ट और रेवोल्यूशन छेड़ दिया। कुछ इस रेवोल्यूशन से हमारे जो इंडियन मास्टर्स हैं वो भी अफेक्ट होंगे। होम रूल एजुकेशन में बहुत से लीडर्स आपको जुड़ते नजर आएंगे, जैसे कि मोतीलाल नेहरू साहब, जवाहरलाल नेहरू जी, भूलाभाई देसाई, चितरंजन दास, के एम मुंशी, ये बहुत बड़े नाम है उस समय के। बी चक्रवर्ती, सैफुद्दीन किचलू, इनको अरेस्ट किया गया था किस केस में? जलियांवाला बाग इंसिडेंट में। मदन मो, ये मदन मोहन मालवीय जी, मोहम्मद अली जिन्ना, इनके बारे में तो सब जानते हैं भैया, पाकिस्तान में तो भगवान की तरह पूजा जाते हैं। जैसे इंडिया में गांधी है वैसे पाकिस्तान में मोहम्मद अली जिन्ना है। हालांकि ये लोग ये नहीं जानते कि देश को आजाद कराने का जो श्रेय जाता है वो गांधी जी को और इंडियन नेशनल कांग्रेस को जाता है। मोहम्मद अली जिन्ना ने तो धर्म के नाम पे लड़ाई करके पाकिस्तान बना दिया और कुछ नहीं किया। जो असल आजादी की लड़ाई थी वो तो गांधी जी और बाकी कांग्रेस के लीडर्स ने लड़ी थी। खैर आगे बात करते हैं, तेज बहादुर सप्रू, लाला लाजपत राय, इन सब ने Home Rule League को ज्वाइन किया। ओके, आप देखोगे some of these leaders became heads of local branches of Annie Besant League. तो एन्नी बेसेंट जी की लीग थी, उसकी जो लोकल ब्रांचेस जगह जगह पे काम कर रही थी उसके हेड बने ये लोग। जैसे कि आपको पता है बॉम्बे सिटी किसके अंदर थी? एन्नी बेसेंट जी के अंदर।
तो जो बॉम्बे डिवीजन था एन्नी बेसेंट जी की Home Rule League का, उसके हेड कौन बने? मोहम्मद अली जिन्ना बने। उसके बाद अगर आप बात करो तो बहुत सारे मॉडरेट जो कांग्रेसमैन थे, जो कि कांग्रेस की इनएक्टिविटी की वजह से बहुत ज्यादा परेशान थे, जिनको ये लगने लगा था कि भैया प्रेयर प्रोटेस्ट पिटीशन से कुछ नहीं हो पाएगा, वो भी कुछ हद तक आके Home Rule League में जुड़ जाएंगे। कुछ मेंबर्स जो कि गोपाल कृष्ण गोखले एक बहुत बड़े मॉडरेट लीडर हैं, इनकी एक सोसाइटी थी गोपाल कृष्ण गोखले की, जिसका नाम था सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी। तो सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी के कुछ मेंबर्स ने भी होम रूल एजिटेशन में हिस्सा लिया। बहुत सारे आप कह सकते हो, देखिए हमारे देश का एक बहुत बड़ा तबका इसमें इन्वॉल्व था। ऑब्वियसली एंग्लो इंडियंस इसमें इन्वॉल्व नहीं थे, मुस्लिम्स बहुत हद तक इसमें इन्वॉल्व नहीं थे, जो साउथ के नॉन ब्राह्मण्स थे वो इसमें इन्वॉल्व नहीं थे, क्योंकि कहीं ना कहीं इस मूवमेंट को भी एक हिंदू टाइप की कलरिंग मिल रही थी। जो इसका रूलिंग, जो इसकी एलीट थे, जो इस मूवमेंट को लीड कर रहे थे, कहीं ना कहीं वो एक तरीके से हिंदू फेस्ट, जैसे कि आपको मैंने पहले ही बताया है, तिलक साहब गणपति फेस्टिवल और शिवाजी फेस्टिवल से लोगों को मोबिलाइज करने की कोशिश करते थे। अभी ऐसा नहीं था कि तिलक साहब मुस्लिम्स को साइड कर रहे थे, बट कहीं ना कहीं इन फेस्टिवल्स के साथ मुस्लिम्स अपने आप को एसोसिएट नहीं कर सकते। तो कहीं ना कहीं इन लीडर्स की एक कमी थी कि मुस्लिम मासेस को ये उतनी इफेक्टिव तरीके से टारगेट नहीं कर पाए और मुस्लिम मासेस बहुत हद तक Home Rule League के साथ नहीं जुड़ पाए। फिर आप देखोगे साउथ इंडियन में जो नॉन ब्राह्मण्स थे वो भी इसके साथ नहीं जुड़े। इनको ये लगा कि अगर हम Home Rule League को ज्वाइन कर लेते हैं तो भैया जो भी होम रूल आएगा उसमें जो लीडर्स होंगे वो हिंदू लीडर्स होंगे और हमको कुछ भी नहीं मिलेगा। ये तो बात हो गई। यहां पे अब बात कर लेते हैं Government Attitude की। Government Attitude क्या था? गवर्नमेंट करेगी यहां पे सीवियर रिप्रेशन। देखिए कोई भी तरीके का मूवमेंट गवर्नमेंट को पसंद आएगा नहीं। गवर्नमेंट ने जबरदस्त तरीके से रिप्रेशन किया। तो आप देखोगे मद्रास जैसी जगहों पे तो स्टूडेंट्स से मना कर दिया गया, स्टूडेंट्स को बोला गया आप पॉलिटिकल मीटिंग्स नहीं अटेंड कर सकते। तिलक साहब के अगेंस्ट एक केस इंस्टीट्यूट किया गया और तिलक साहब के ऊपर चार्जेस लगाए गए कि ये रेबेलियन को इंसाइट कर रहे हैं। हालांकि हाई कोर्ट ने उन चार्जेस को वापस खींच लिया और तिलक साहब को जेल में नहीं डाला गया, नहीं तो पूरे चांसेस बन गए थे कि तिलक साहब फिर से जेल में चले जाएं। तिलक साहब की एंट्री पंजाब में, दिल्ली में बंद कर दी गई। आप देखोगे जून नाइनटीन सेवनटीन में नाइनटीन सेवनटीन में एनी बेसेंट जी और उनके जो एसोसिएट्स थे बी पी वादिया, जॉर्ज अरुंदाले, इनको अरेस्ट कर लिया गया। जैसे ही इनको अरेस्ट किया पूरे देश में गुस्से की लहर दौड़ गई। पूरे देश में प्रोटेस्ट हुए कि एन्नी बेसेंट जी को किस तरीके से प्रोटेस्ट किया गया। बी पी वादिया, जॉर्ज अरुंडाले, मैंने बताया था ना कि George Arundale Home Rule League थी जो एन्नी बेसेंट मैडम की, उसके ऑर्गेनाइजिंग सेक्रेटरी थे, तो बहुत इंपॉर्टेंट मेंबर थे ये बीसेंट मैडम की Home Rule League के। इनको अरेस्ट कर लिया गया, नेशन वाइड प्रोटेस्ट हुए। जब ये सब चीजें होने लगी और गवर्नमेंट रिप्रेशन सामने आने लगा तो भाई <clears throat> एस सुब्रमण्य अय्यर, उन्होंने अपने नाइटहुड को रिनाउंस कर दिया। आप बोलोगे नाइटहुड क्या होता है? नाइटहुड जो जब ब्रिटेन का किंग किसी एक पर्टिकुलर पर्सन को एक्सेप्शनल सोशल सर्विस या एजुकेशन की फील्ड में बड़ा काम किया हो, लिटरेसी की फील्ड में बहुत बड़ा काम किया हो, साइंस की फील्ड में बहुत बड़ा काम किया हो, तो उसके ऊपर नाइटहुड देते थे, उसको ऑनर करते थे। तो ऐसा एक नाइटहुड एस सुब्रमण्य अय्यर को मिला था, वो नाइटहुड इन्होंने वापस कर दिया। तिलक साहब ने बोला पैसिव रेजिस्टेंस, यानी हम ब्रिटेन सरकार का रेजिस्टेंस तो कर रहे हैं बट हम एक्टिव वायलेंट रेजिस्टेंस नहीं कर रहे हैं, हम पैसिव नॉन वायलेंट रेजिस्टेंस कर रहे हैं। और जब पैसिव रेजिस्टेंस होने लगता है मतलब कि हम ब्रिटिश सरकार के साथ कोऑपरेट नहीं करेंगे। अभी जैसे ही पैसिव रेजिस्टेंस की कॉल आई, ब्रिटिश सरकार की थोड़ी हालत खराब होने लगी। क्योंकि बात दोस्तों यहां पे ये थी कि जितना ज्यादा रिप्रेशन कर रही थी ब्रिटिश सरकार, उतना ही ज्यादा ये जो एजिटेटर्स थे और जो देश के लोग थे वो और भड़क रहे थे। और इस बात को आप इस स्टेटमेंट से समझ सकते हैं जो आपके सामने स्क्रीन पे लिखी हुई है, जो कि मॉन्टेगू साहब ने दी थी, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट थे वो इंडिया के। मॉन्टेगू साहब ने क्या बोला कि Shiva cut his wife into fifty two pieces only to discover that he had fifty two wives. This is what happens to the government of India when it interns Mister Besant, Missus Besant. मतलब कि शिव ने अपनी बीवी को बावन पीसेस में काट दिया ये जानने के लिए कि वो मरी नहीं और बावन पत्नियां अब सामने आ गई हैं। उसी तरीके से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जितना ज्यादा रिप्रेस कर रही है इस मूवमेंट को, उतना ही ज्यादा ये मूवमेंट और स्ट्रांग हो रहा है। तो मिसेस बीसेंट को जब हमने अरेस्ट किया तो हमको ये लगा था कि लीडर को अरेस्ट कर देंगे तो मूवमेंट दब जाएगा, एक्चुअली में ये मूवमेंट दबा नहीं और और ज्यादा आगे बढ़ने लगा। तो कहीं ना कहीं सरकार को भी ये समझ में आ रहा था कि जितना ज्यादा हम इनको दबाने की कोशिश कर रहे हैं उतना ही ज्यादा ये हमारे ऊपर पलट के वापस आ रहे हैं। प्रेशर में एनी बेसेंट मैडम को सितंबर उन्नीस सौ सत्रह में ब्रिटेन की सरकार ने छोड़ दिया और अब ब्रिटेन की सरकार के ऊपर प्रेशर गया, वो ले आए मॉन्टेगू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म्स ऑफ उन्नीस सौ उन्नीस नाइनटीन नाइनटीन। अब जब मॉन्टेगू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म्स आए, ये आए क्यों? ये इसलिए आए कि जो Home Rule League थी ना, ये एक्चुअली में सक्सेसफुल हो रही थी और इन Home Rule League में जिस लेवल का मास पार्टिसिपेशन हो रहा था और जिस लेवल पे लीडर्स इन्वॉल्व थे, अंग्रेज थोड़े नर्वस होने लगे थे। इसलिए अंग्रेज हमेशा से अपनी ऐसी पॉलिसी चलते हैं कि जैसे तैसे करके नेशनल मूवमेंट को कम कर दो। तो अब हम यहां पे देखेंगे कि ये मूवमेंट फेड कैसे करेगा। मूवमेंट के फेड होने की बहुत सी वजह थी। आप देखोगे होम रूल एजिटेशन उन्नीस सौ उन्नीस तक आते फेड होने लगा। कैसे फेड होने लगा? पहली बात तो होम रूल एजिट लीग का जो ऑर्गेनाइजेशन था वो इफेक्टिव नहीं था। This was not at all effective. Effective कहने का मतलब है कि ऑर्गेनाइजेशनल लीडरशिप हर लेवल पे प्रॉपर नहीं थी। होता है ना कि किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को अच्छी तरीके से चलाना है तो हर लेवल पे एक पर्सन होना चाहिए जो ऑर्गेनाइजेशन को लीड कर सके, नीचे के लोगों को बता सके कि आप इस इस तरीके से काम करो, और वो पर्सन एफिशिएंट भी होना चाहिए।
इफेक्टिव ऑर्गेनाइजेशन नहीं था। फिर देश में भैया उन्नीस सौ सत्रह और अठारह में कम्युनल राइट्स फैल गए, हिंदू मुस्लिम के नाम पे बहुत लड़ाई होने लगी। और एक्चुअली ब्रिटेन की ये सोची समझी चाल थी हिंदू मुस्लिम के नाम पे लड़ाई करना। उन्नीस सौ नौ में ही ये बवाल शुरू हो गया था मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म से, जब कम्युनल इलेक्टोरेट आए थे, और आगे तो ये बवाल बढ़ता ही जाएगा, बढ़ता ही जाएगा। उसके बाद आप देखो कुछ ऐसे मॉडरेट्स थे जो कांग्रेस की तरफ से Home Rule League में आ गए थे। आपको मैंने पहले बताया था कि कांग्रेस कुछ कर नहीं पा रही थी, तो ये मॉडरेट्स Home Rule League में आ गए। अब यहां पे ब्रिटेन की सरकार को लगा कि भाई कुछ करना पड़ेगा, तो ब्रिटेन की सरकार क्या करेगी, ब्रिटेन की सरकार बोलेगी मॉन्टेगू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म, देखिए हम आपके लिए रिफॉर्म लेके आए हैं और रिफॉर्म्स के थ्रू हम आपको ताकत दे रहे हैं, तो जब हम आपको ताकत दे रहे हैं आप हमारे खिलाफ क्यों आवाज उठा रहे हो, ये बोलेगी ब्रिटेन की सरकार। ब्रिटेन की सरकार फिर से डिवाइड एंड रूल का पत्ता खेल देगी। ब्रिटेन की सरकार को पता है कि इनको झुकाना है तो इनकी यूनिटी को तोड़ना है, और यूनिटी के तोड़ने का सबसे अच्छा तरीका क्या है, कुछ सेब चॉकलेट पपलू फेंको इनकी तरफ। तो क्या पपलू फेंका, मॉन्टेगू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म नाइनटीन नाइनटीन। तो यहां पे कुछ रिफॉर्म आ गए, और आप देखोगे कि नाइनटीन सेवनटीन में मॉन्टेगू का स्टेटमेंट आ गया था कि भाई रिफॉर्म आने वाले हैं, और इस स्टेटमेंट में लिखा था कि जो ब्रिटिश रूल का लॉन्ग टर्म गोल है यह है self government, local self government. तो उन्नीस सौ उन्नीस में रिफॉर्म्स आए और इन रिफॉर्म्स का डिक्लेरेशन नाइनटीन सेवनटीन में आ गया था। तो नाइनटीन सेवनटीन में मॉन्टेगू ने जो अपना स्टेटमेंट रिलीज किया उस स्टेटमेंट में लिख दिया कि ब्रिटिश रूल का जो लॉन्ग टर्म टारगेट है इंडिया में है वो है सेल्फ रूल। अभी आप सोचो दोस्तों कैसे उल्लू बना रहे हैं। एक तरफ पे चल रहा है first world war, first world war में Leaders की चाहिए मदद, Leaders की मदद मिल नहीं रही, ब्रिटिश सरकार प्रेशर में है। यहां पे आप देखोगे कि ब्रिटिश सरकार एक पपलू फेंकेगी, और पपलू क्या फेंकेगी कि लॉन्ग टर्म में हम आपको सेल्फ रूल देंगे। अभी ये लॉन्ग टर्म दस साल है, बीस साल है, तीस साल है, पचास साल है, सौ साल है, इसके बारे में ब्रिटिश सरकार ने कुछ नहीं बोला। तो मतलब एक पपलू फेंका और उस पपलू में बहुत सारे मॉडरेट Leaders फंस गए। In fact Annie Besant madam खुद कंफ्यूज हो गई। एन्नी बेसेंट मैडम को खुद लगा कि भैया ये तो रिफॉर्म्स की बात कर रहे हो और हम रिफॉर्म्स के लिए तो लड़ रहे हैं, तो क्या अब हम लड़े कि नहीं लड़े। और उसके बाद एन्नी बेसेंट जी को उन्नीस सौ सत्रह में छोड़ भी दिया गया। तो ये एक और पॉजिटिव चीज आई कि हाँ भाई ब्रिटिशर्स थोड़ा सा गार्ड नीचा कर रहे हैं। आप देखोगे यहां पे कि बाल गंगाधर तिलक साहब ने पैसिव रेजिस्टेंस की बात की, और ये पैसिव रेजिस्टेंस तो बिल्कुल ही नहीं पसंद आता था मॉडरेट्स को। मॉडरेट्स मास मोबिलाइजेशन के अगेंस्ट थे, क्योंकि उनके जो ब्रिटिश हुकूमत थी, ब्रिटिश हुकूमत ने साफ साफ कह रखा था कि आप मास मोबिलाइजेशन मत करो, मास मोबिलाइजेशन से डिस्टर्बेंस हो जाता है। तो भाई देखो मॉडरेट्स नहीं चाहते थे मास मोबिलाइजेशन हो, और Home Rule League में मास मोबिलाइजेशन हो रहा था। बीसेंट मैडम को जब अरेस्ट कर लिया गया तो तिलक साहब ने बोला पैसिव रेजिस्टेंस। तो यहां पे मास मोबिलाइजेशन आएगा और पैसिव रेजिस्टेंस में जब एक भीड़ है, वो भीड़ नॉन वायलेंट तरीके से आगे बढ़ रही है, उसके ऊपर अगर लाठी चार्ज होगा तो वो भीड़ पलट के मारने लगेगी। अभी गांधी जी नहीं आए हैं, गांधी जी तो बोलेंगे कि पैसिव रेजिस्टेंस ऐसा है कि भाई तुमको पलट के कोई मारे तुम मारोगे नहीं।
लेकिन ऐसा तिलक साहब के पैसिव रेजिस्टेंस में नहीं था। तिलक साहब के पैसिव रेजिस्टेंस में क्या था कि हम मास मोबिलाइजेशन करके जाएंगे, अपनी डिमांड को रखेंगे और हम लड़ेंगे नहीं। लेकिन ऑब्वियस सी बात, उसमें एक चीज इनबिल्ट होती थी कि अगर सामने वाला लाठीचार्ज करेगा तो हम भी पलट के मारने लगेंगे, और ये चीज ब्रिटिशर्स को पसंद नहीं थी और ये चीज मॉडरेट्स को भी पसंद नहीं थी। तो मॉडरेट्स ने बोला कि भैया ये एक्सट्रीमिस्ट तो फिर अपने पे उतर आए, पैसिव रेजिस्टेंस की बात कर रहे हैं, हम इनकी तरफ नहीं है। और फिर आप देखोगे कि जुलाई नाइनटीन एटीन में जब मॉन्टेगू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म्स और क्लियर तरीके से सामने आएंगे तो नेशनलिस्ट रैंक डिवाइड हो जाएगी। जो एन्नी बेसेंट मैडम थी वो खुद ही डिवाइड हो जाएंगी, वो खुद ही सोचेंगी कि अब क्या करें। वैक्सीलेशन होने लगेगा। वैक्सीलेशन मतलब एन्नी बेसेंट मैडम जी के डाउट, दिमाग में डाउट आ जाएगा कि भैया Home Rule League मूवमेंट को चलाऊं या वापस ले लूं, ये टू माइंड में आ जाएंगी, ठीक है ना। तो अब यहां पे ब्रिटेन ने बड़ा तगड़ा पासा फेंका, और पासा क्या फेंका <clears throat> कि भैया मॉन्टेगू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म दे दो, ये लोग रिफॉर्म ही तो मांग रहे हैं, हम रिफॉर्म की अनाउंसमेंट कर रहे हैं, रिफॉर्म में साफ साफ लिखा है कि हम आपको लोकल सेल्फ गवर्नमेंट देंगे लंबे समय में, तो अब आप ये सब बंद कर दो। तो बीसेंट मैडम भी कंफ्यूज हो गई। फिर उस समय पे एक केस हुआ था, एक बुक लिखी थी इंडियन अनरेस्ट। इस इंडियन अनरेस्ट किताब को लिखा था वैलेंटीन चिरोल में। अभी वैलेंटीन चिरोल के अगेंस्ट इंग्लैंड में एक केस चल रहा था। उस केस में हुआ ये कि तिलक साहब का नाम आ गया। एक्चुअली में वैलेंटीन चिरोल ने अपनी किताब में लिख दिया कि तिलक जी रिस्पॉन्सिबल है इंडिया में ये जो भी जो भी एजिटेशन हो रहा है, जो भी वायलेंस हो रहा है, इस चीज के लिए रिस्पॉन्सिबल कौन है? तिलक साहब। तो तिलक साहब को टेस्टिमोनी देने के लिए इंग्लैंड बुलाया गया, तो तिलक साहब इंग्लैंड चले गए। और तिलक साहब के जाने से जो Home Rule League की लीडरशिप थी वो कमजोर हो गई। क्योंकि एन्नी बेसेंट जी की लीडरशिप स्ट्रांग थी, बट कहीं ना कहीं जो मेन इफेक्ट था वो तिलक साहब का था। तिलक साहब का ऑर्गेनाइजेशन भी बेसेंट मैडम से अच्छा था, उनकी अपील भी तगड़ी थी। तो जब तिलक साहब इस इंडियन अनरेस्ट वाली किताब के चक्कर में जो भी केस चल रहा था वैलेंटीन चिरोल के अगेंस्ट, सितंबर उन्नीस सौ अठारह में चले जाएंगे इंग्लैंड अब्रॉड, तो तब इंडिया में जो ऑर्गेनाइजेशन की लीडरशिप है ना, Home Rule League की जो लीडरशिप है ना, वो कमजोर पड़ने लगेगी। और अब तक गांधी जी भी आ चुके थे स्टेज पे। गांधी जी समझने लगे थे कि ओवरऑल देखिए, अभी तक गांधी जी को साउथ अफ्रीका में काफी हद तक इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल में क्या करना है उनको समझ में आने लगा था। और गांधी जी ने काफी पढ़ा था कि पार्टीशन ऑफ बंगाल के समय क्या हुआ, सूरत स्प्लिट के समय पे क्या हुआ, सब गांधी जी को पता था। Home Rule League ने जो काम किया, Home Rule League उन्नीस सौ पंद्रह में शुरू हुई और उन्नीस सौ पंद्रह तक गांधी जी इंडिया में आ चुके थे। तो गांधी जी को एक एक चीज समझ में आ रही थी कि इंडिया के मूवमेंट में प्रॉब्लम क्या है। तो अब गांधी जी ये समझने लगे थे कि अगर मास मूवमेंट को कराना है तो कहीं ना कहीं इस मास मूवमेंट में नॉन वायलेंस नहीं होना चाहिए। बहुत लंबे समय तक एक तो मास मूवमेंट को चला पाना मुश्किल है, गांधी जी की अप्रोच बहुत सिंपल थी। गांधी जी इस बात को बहुत शुरू से जानते थे कि जो मासेस की बवाल करने की क्षमता है, रेवोल्यूशन करने की क्षमता है, ये लिमिटेड है, क्योंकि जब भूख लगने लगेगी ना तो रेवोल्यूशन चला जाएगा। तो गांधी जी ने पूरी स्ट्रगल को एक फ्रेश अप्रोच दी। उनकी अप्रोच शुरुआत से नॉन वायलेंस की थी और पैसिव रेजिस्टेंस से थोड़ी अलग थी। उनका पैसिव रेजिस्टेंस था बट पूरी तरीके से नॉन वायलेंट था। तिलक का जो पैसिव रेजिस्टेंस था वो पूरी तरीके से नॉन वायलेंट नहीं था। तो आप देखोगे गांधी जी के आने से कुछ नई अप्रोचेस आ रही थी। अहमदाबाद मिल स्ट्राइक हुई, ठीक है। तो इन सब चीजों के चलते देश के लोगों को लगा कि हाँ भाई एक महात्मा आए हैं जो हमारी प्रॉब्लम्स को दूर कर सकते हैं। तो गांधी जी में कहीं ना कहीं लोग लीडरशिप ढूंढने लगे, तो Home Rule Movement कमजोर पड़ने लगा। और फाइनली नाइनटीन ट्वेंटी में All India Home Rule League की प्रेसिडेंटशिप एक्सेप्ट की गांधी साहब ने, और इसका नाम बदल दिया किसमें, स्वराज्य सभा में। तो अब इस All India Home Rule League का नाम हो गया स्वराज्य सभा। और आप देखोगे ये स्वराज्य सभा इंडियन नेशनल कांग्रेस में मिल जाएगी नाइनटीन ट्वेंटी के एंड आते आते या नाइनटीन ट्वेंटी वन के शुरुआत में। तो ऑफिशियली अब नाइनटीन ट्वेंटी का समय आ गया है और अब हम घुसेंगे कहां पे, अब हम घुसेंगे नॉन कॉपरेशन मूवमेंट पे। क्योंकि उन्नीस सौ अठारह में खत्म हो चुका है फर्स्ट वर्ल्ड वॉर और ओटोमन अंपायर हार चुका है। ओटोमन अंपायर की सारी टेरिटरीज को उस समय की जो कॉलोनियल पावर्स थी, इंग्लैंड, फ्रांस, उन्होंने आपस में बांट लिया। कैलिफेट खत्म सा होता नजर आया। तो यहां पे इंडिया में एक बवाल होने लगा, एक रेवोल्यूशन होने लगा कि हमारे खलीफा को आप प्रॉपर वैल्यू दीजिए, प्रॉपर राइट्स दीजिए, सारे मुस्लिम रिलीजियस प्लेसेस उनके कंट्रोल के अंदर रहने चाहिए। इन सब चीजों को लेके इंडिया में बवाल चलने लगा। अरे लोगों को ये कौन समझाए कि इंडिया खुद ही गुलाम है, तो टर्की में जो हो रहा है उसके लिए इंडिया में कुछ भी नहीं हो सकता। सारे बवाल के बीच में महात्मा गांधी जी ने नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को खिलाफत मूवमेंट के साथ मिला के एक अलग ही मूवमेंट चलाने की शुरू की और Home Rule League खत्म हो गई। ठीक है, तो यहां तक इस वीडियो में था दोस्तों। अगले बार अगली वीडियो में हम लोग देखेंगे कि इस Home Rule League movement के क्या पॉजिटिव गेन्स थे। Lucknow session of the Indian National Congress की बात करेंगे, लखनऊ पैक्ट के बारे में बात करेंगे। बहुत इंटरेस्टिंग फेज अब आने वाला है हमारे नेशनल फ्रीडम स्ट्रगल के, बहुत जबरदस्त जगह पे हम लोग घुस रहे हैं। So thank you for watching this video friends, I hope आपको अच्छा लगा होगा। Good bye.